हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MP board के प्रश्न बैंक के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि MP board ने कुछ दिन पहले प्रश्न बैंक जारी किए थे और क्लास नाइन से लेकर क्लास इलेवन तक के स्टूडेंट्स के लिए question bank जारी किए गए थे और अब MP board ने फाइनली क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए भी question bank जारी कर दिए हैं। तो question bank आने के बाद स्टूडेंट्स के रेगुलर कमेंट और मैसेजेस आ रहे हैं कि सर question bank से हमें पढ़ना है या फिर नहीं पढ़ना है, या फिर परीक्षा अध्ययन से पढ़ना है, परीक्षा बोर्ड से पढ़ना है, कहाँ से तैयारी करना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, जितने भी आपके डाउट्स हैं, कन्फ्यूज़न बनी हुई है आपके मन में, आज इस वीडियो में सभी डाउट्स आपके क्लियर होने वाले हैं। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पर MP board से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए फिर आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि MP board ने अभी सिर्फ क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए दो सब्जेक्ट के प्रश्न बैंक जारी किए हैं। सबसे पहले तो फिजिक्स और इसके बाद इंग्लिश। तो दो सब्जेक्ट के question bank जारी किए गए हैं और दोनों सब्जेक्ट के question bank अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए, सबसे पहले तो प्रश्न बैंक को हम देखेंगे कि किस तरीके से प्रश्न बैंक जारी किए गए हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि आपको प्रश्न बैंक से तैयारी करना है या फिर नहीं करना है। तो देखिए, सबसे पहले तो MP board ने जो ब्लूप्रिंट जारी किया था 9 मार्च को, संशोधित ब्लूप्रिंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे जो टॉपिक रिड्यूस किए गए हैं, डिलीटेड पोर्शन यहाँ पे है। इसके बाद आगे यहाँ से देखिए, यहाँ पे सहायक डिजिटल सामग्री means digital material video lecture हैं, उनकी लिंक आपको यहाँ पर मिलेगी। इसके बाद यहाँ से question bank शुरू होते हैं। तो सबसे पहले जो फर्स्ट यूनिट है आपकी वो यहाँ पे है। देखिए, फर्स्ट यूनिट के अंदर दो चैप्टर हैं। सबसे पहला चैप्टर यहाँ पे है और यहाँ पे इसके क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद सेकंड चैप्टर आपका यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। और मैं आप सभी को एक बात और बता दूं कि अभी MP board ने सिर्फ हिंदी मीडियम में question bank जारी किए हैं, इंग्लिश मीडियम में अभी तक question bank जारी नहीं किए गए हैं। और इससे पहले जब MP board ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट mpbse.nic.in पर जारी किए थे, उस वेबसाइट पर भी हिंदी मीडियम में जारी किए गए थे, लेकिन मैंने इंग्लिश मीडियम में ट्रांसलेट करके आपको प्रोवाइड कराए थे। तो अभी भी अगर आप कमेंट करेंगे तो आपको इंग्लिश मीडियम में ट्रांसलेट करके प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, प्रश्न बैंक कुछ इस प्रकार से हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। और प्रश्न बैंक के अंदर आईएमपी क्वेश्चन है। जी हाँ स्टूडेंट्स, बिल्कुल है, क्योंकि मैंने पूरे प्रश्न बैंक को देखा है, एनालाइज किया है। और यहाँ पे देखें आईएमपी क्वेश्चन है, बिल्कुल है। यहाँ पे देखें, सबसे पहले तीन मार्क्स के लिए देखें, सबसे पहले तो इस चैप्टर से यहाँ पे जो आपका फर्स्ट चैप्टर है, यहाँ पे बहुविकल्पीय प्रश्न बनना है इस चैप्टर से एक। तो यहाँ पे देखिए टोटल कितने क्वेश्चन है, छः क्वेश्चन दिए गए हैं।
और इसके बाद नीचे देखें, यहाँ पे तीन तीन मार्क्स के लिए भी पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं और इसके बाद पाँच मार्क्स के लिए चार क्वेश्चन दिए गए हैं इस चैप्टर से जो बनना है। इसके बाद सेकंड चैप्टर यहाँ पर है, तो सेकंड चैप्टर से भी इसी प्रकार से क्वेश्चन दिए गए हैं सेकंड चैप्टर में। इसके बाद यहाँ से unit third, unit second chapter third आपका यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, धारा विद्युत। इसके बाद यहाँ पे देखिए इसी प्रकार से पूरा प्रश्न बैंक है आपका, आप खुद डाउनलोड करके इसको देख सकते हैं। अब हम डायरेक्ट टॉपिक पर आते हैं कि प्रश्न बैंक से हमें तैयारी करना है या फिर नहीं करना है। तो स्टूडेंट्स देखिए, बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर आपने वीडियोस देखे होंगे और वीडियोस में बताया जा रहा होगा कि प्रश्न बैंक से तैयारी करना है, तो बिल्कुल सही बताया जा रहा है स्टूडेंट्स। और कुछ चैनल पर आपको बताया जा रहा होगा कि प्रश्न बैंक से तैयारी नहीं करना है, लेकिन मैं आप सभी को यहाँ पे एक बात बताना चाहूँगा कि MP board ने पहली बार स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड कराया है और MP board जो विमर्श पोर्टल इसकी वेबसाइट है, उस वेबसाइट पर आप जाके देखेंगे तो वहाँ पर आपको प्रश्न बैंक मिलेंगे। इसके अलावा जो MP board का यूट्यूब चैनल है विमर्श एम पी एस ई डी नाम से, उस चैनल पर जो कमिश्नर मैम हैं उन्होंने खुद कहा है कि प्रश्न बैंक से आपको तैयारी करना है और MP board ने question bank प्रोवाइड कराए हैं। और आप सभी को पता होगा कि MP board ने पहली बार आपको question bank प्रोवाइड कराए हैं, इससे पहले अभी तक आपको स्टडी मटेरियल MP board के द्वारा प्रोवाइड नहीं कराया गया है। तो जब MP board आपको कोई स्टडी मटेरियल दे रहा है तो बच्चों के साथ खिलवाड़ नहीं करेगा। MP board को पता है कि इस बार बच्चों की पढ़ाई नहीं हुई है, नहीं हुई है और MP board खुद ये चाहता है कि बच्चों का रिजल्ट ना बिगड़े, इसीलिए आपको मटेरियल दिया जा रहा है। और जो मटेरियल दिया जा रहा है इससे आपको तैयारी करना है, बिल्कुल करना है स्टूडेंट्स। इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन मैं ये नहीं कह सकता कि इससे हंड्रेड परसेंट पेपर बनेगा या फिर नाइन्टी परसेंटेज जो क्वेश्चन है वो इसी से आएंगे। लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ कि MP board ने अगर question bank आपको प्रोवाइड कराए हैं तो इससे क्वेश्चन बनेंगे। MP board कभी भी बच्चों के साथ गलत नहीं करेगा और आपको question bank प्रोवाइड कराए गए हैं तो इनसे तैयारी करना है, बिल्कुल करना है। लेकिन आप जिस तरीके से तैयारी कर रहे थे उसी तरीके से कीजिए और इन क्वेश्चन को भी कीजिए। ऐसा नहीं है कि इन क्वेश्चन को आप बिल्कुल ना करें, एक भी क्वेश्चन ना करें, इनको भी करना है। और आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको इंग्लिश मीडियम में भी प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। MP board की तरफ से अगर नहीं आते हैं तो आपको हमारे चैनल के द्वारा इंग्लिश में ट्रांसलेट करके प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, टॉपिक हमने कवर कर लिया है। अब आपको पता चल गया होगा कि आपको तैयारी कहाँ से करना है। और देखिए, यूट्यूब चैनल पर कुछ भी बताया जाएगा आपको उससे मतलब नहीं रखना है। आप अपने टीचर से भी पूछेंगे तो टीचर भी यही कहेंगे कि प्रश्न बैंक से तैयारी करना है। और बहुत सारे गवर्नमेंट स्कूल में या फिर प्राइवेट स्कूल में तो अभी नहीं कराए जा रहे होंगे, क्योंकि प्राइवेट स्कूल में ज़्यादातर इंग्लिश मीडियम है और इंग्लिश मीडियम में अभी question bank अवेलेबल नहीं है। तो हिंदी मीडियम में आप कहीं भी देखेंगे तो प्रश्न बैंक से तैयारी कराई जा रही है और टीचर भी बेवकूफ़ नहीं है। तो टीचर आपको अगर क्वेश्चन दे रहे हैं और question bank से तैयारी करा रहे हैं तो टीचर को सोच समझ के करा रहे होंगे, इसीलिए टीचर की बात मानिए और questionbank से भी पढ़िए और जिस तरीके से तैयारी कर रहे थे उसी तरीके से करिए। ऐसा भी नहीं है कि पूरा पेपर इसी से बनेगा, तो इससे बाहर भी कुछ क्वेश्चन हमें पढ़ना है, तो अपनी तैयारी में लग जाइए और जिस तरीके से मैंने आपको बताया है इसी को फॉलो कीजिए। और कोई भी दिक्कत आए स्टूडेंट्स तो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइए। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पर आपको MP board का फुल स्टडी मटेरियल।